चलो सुनो सब लोग आज हम लोग को मेकानिजम स्टार्ट करना है और एक्जामनेशन पॉइंट अव यू से देखे तो दो नमर मेकानिजम से कोश्चन रहेगा ही रहेगा इस चैप्टर में दो मेकानिजम एसन वन और एसन टू अलकोहल फिनॉल एथर में तीन मेकानिजम वो तीनों मेकानिजम एक साथ में तो पांच वही होगा और एक और आगया आएगा यानि कि छे में से एक मेकानिजम आपका कंफॉर्म है तो स्टूडेंट्स को और गेनिक में जहां दिक्कत होता था तो उनलों को बताते हैं कि यह यह पोर्षन में सीलिबस कम है और करने वाले हैं तो दो नमबर इंग्जामनेशन में कंफॉर्म आपका आने वाला है मिनिमम टू मार्क्स का दो से ज़्यादा भी हो सकता है बट मिनिमम टू माक्स का आएगा और बस थोड़ा सा धियान देना होगा उसके उपर में तो हेडिंग आप लोग भी लिख लिजें मेकानिजम औफ निकलियोफिलिक सब्टिचूशन रियक्षण इसमें दो मेकानिजम पढ़ने हम लोग को फॉस्ट सेन रियक्षण मेकानिजम पहले लिखवा देते हैं उसके बाद फिर सब समझाएंगे करके इसका क्या मतलब है इससे क्या होता है लिखे लिखे इसके बारे में. लिखे इसके बारे में. लिखे इसके बारे में. लिखे इसके बारे में. only one reactant depends on the concentration of only one reactant only one reactant आप ये एक्वेस्य नूट किजी लूट कर लिए एक्वेस्य नूट कर लिए उसका नीचे लिए एक्वेस्यन का नीचे ज्यूम्य ज्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्यूम्य अस्टेप फॉस्ट लिग करके दाइस तू अस्टेप फॉस्ट लिखे इन दिसस्टेप इन दिसस्टेप हेटरोलिटिक फीजन हेटरोलिटिक फीजन हेटरोलिटिक फीजन अफ सी एक्स बॉंड कार्बन हलोजन बॉंड ऐसे लिखोगे पीजन हेटरोलिटिक फीजन आफ CX बर स्थ बॉंड झे लैस नचर प्रमिशन besbon ट creations नचर चर्बकाइण and results the formation of carbo cation carbo cation आप भी नूट कीजिए जैसे लिख रहे हैं वैसे कि अपने भी नूट कीजिए लिख रहे हैं नूट कर लिए अस्टेप टू लिख यह स्टेप वन था इसके बाद स्टेप टू रिखो इन दीश स्टेप in this step nucleophilic attack in this step nucleophilic attack take place nucleophilic attack take place on carbo cation मौत अ कर्बकाटियन समय सommen कार्वकाटिन तो ninety विस्तित शोरिज menorah तो कर्ब अबर्में से पर निजर्में से कौरिश अथैन ञे टे कर्जर्द तो टॉर्द्ड अथैनल अफना पर आ ये घजर्द्डर थाप्नल पा में ano एक्स्प्रेन करेंगे सब एक साथ अब लिखेंगे सेंट टू रिएक्शन मेकनीजम सेंट बिएक्शन मेकनीजम सेंट सेंट लिएक्शन मेकनीजम लिखे इसके बारे में it is bimolecular, it is bimolecular nucleophilic substitution reaction, it is bimolecular nucleophilic substitution reaction, nucleophilic substitution reaction, it obey second order kinetics and its rate depends on the concentration and its rate, yanikis reaction ka rate and its rate depends on the concentration of, depends on the concentration of both of the reactant, depends on the concentration of both of the reactant, both of the reactant, bracket me li khega, alkyl halide, alkyl halide as well as nucleophile, alkyl halide as well as nucleophile, as well as nucleophile. नूटके जैसको लिक है इसके निचे लिखो The mechanism of the reaction, the mechanism of the reaction completed in, the mechanism of the reaction completed in single step, completed in single step. The making, the making and breaking, the making and breaking, the making and breaking आप भी इसको नूट कर लीजे जो बोर्ट पर लिखें को नूट कर लीजे इस्टेश कर लिखें कि अब थोड़ा सा समझनी कोसिस करते हैं यह सब क्या लिखवाया हुआ हुआ है जो कि सब्सक्राइब यह अभी समझ में आएगा पांच मिट में तो बाकी का जितना कोशन है वो सब बन जाएगा और अभी थोड़ा सा सब्सक्राइब यहां तो आपको समझ में आएगा जैसे यहां एसन टू रियक्शन में हम लोग क्या देखे पहले एसन वन की बात करते हैं यह अलकाइल हलाइड CS3 है यहां B.R. CS3 को Xpanded zwar में लिखते है एच एच और यह एच यहां पर से मिथायल ग्रूप है यह मिथायल ग्रोप यहां भी मिथायल ग्रोप और दूसरे वाले पार्ट में SN2 तु रियक्शन में हम लोग यह एकजामम लिए थे Lai Dul जो हाई रोज़न ह्टोजन और यहां पर ब्रोमीन दोनों जगा पर निकोलियोफाइल यह निकी ओफ टरोच करता है यहां भी ओफ माला से अप्रोच कर साथ में तीन अलकाइल गुरूप लगा हुआ है यह ब्रूप यह ब्रूप यह ब्रूप और यह निकली ओ फाइल है यह अलफा कार्मन पर जुड़ना चाहिएगा वह पड़ें हम लोग है हैलोजन को हटाकर उसकी जगह पर क्या जूड़ जाएगा निकलियोफाइग जैसे CS3 BR है इसका नोह एक्वस से कराएगे तो ओएच माइनस निकलियोफिलिक पार्ट है तो BR को हटाकर जूड़ जाएगा जो डाइग्राम दिख रहा है उसके अनुसार से आप बताओ यह दोनों ओएच माइनस दोनों कंडिशन में फॉस्ट वाले में और सेकंड वाले में दोनों में अलफा पर जूड़ना चाहता है आप बता तो कहां पर ओएच आसान से क्या करेगा रोकेगा कि आप अंदर नहीं जा सकते हैं ठीक है यहां पर इतने बड़े बड़े ग्रूप जबकि इसके पास में छोटा है तो आसानी से चला गया तो एक बात तो यह तैय हो गया कि अगर अलफा कार्वनेटम के साथ में स्मॉलेस्ट एटम या ग्रूप ल यह tetraheadle arrangement है और इस tetraheadle arrangement में bond angle का value 109.5 डिग्री होता है तो यह क्या करता है सबसे पहले है अलोजन को बाहर कर दिया अब यह बन गया CS3, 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 अब इनका geometry हो गया tetrahedral, tetrahedral, इनके उपर में plus 4, अगर याद होगा chemical bonding, तो tetrahedral में bond angle का value होता है 120 degree, पहले यह bond angle कितना था, 109.5, ओ सॉरी, उल्टा उल्टा बोल दिए, उल्टा बोल दिए, यहाँ पर पहले इसका geometry कैसा था, tetrahedral, और अभी यहाँ पे जब वो एक bond break कर दिया, तो अब इनका geometry कैसा हो गया, trigonal planner, trigonal planner, और इस trigonal planner में के bond angle का value कितना हो गया, 120 degree, तब आप खुद सोचो, यहाँ पर जब halogen जुड़ा हुआ था, तो OH को अप्रोच करने में मुस्किल हो रहा था, लेकिन जैसे ही से halogen को हटा दिये, BR माइनस यह break करके बाहर निकल गया, तब इनके बीच का bond angle value कितना हो गया, 120, तो ऐसे imagine करो कि 109 था, अब यह 120 हो गया, तो यह अप्रोच करने का रास्ता क्या हो गया, खुल गया, तो यह दो step में हुआ, अब इसके mechanism को यहाँ से समझने ही कोशिस करते हैं, इस जगह पर दे SN1 reaction में tertiary alkyl group है, तो यहाँ पर यह first step में क्या हुआ, यहाँ से इनका यह halogen break क्या heterolytic fission, क्योंकि carbon और halogen में halogen का electron negativity ज़ादा है, तो जब यह bond break करेगा, तो दोनों का दोनों electron किसके पास में चला गया, ब्रोमीन के पास, तो जिनके पास में electron जायागा, उनके उपर में minus charge और जिनका गया उसके उपर में plus charge, यह कार्वो कटायन का formation हुआ, जोमेट्री कहां से change किया, पहले tetrahedral जोमेट्री था, और अब इनका जोमेट्री trigonal planner हो गया, और दूसरे step में यहाँ पर यह nucleophile अप्रोच किया, और अब आसानी से उसके जगा पर यह nucleophile आ गया, तो concept क्या अगया, अगर alpha carbon atom के साथ में bulky group लगा हुआ है, तो reaction दो step में पूरा होगा, और अगर simple group लगा हुआ है, तो एक step में पूरा होगा, ठीक है, अब याद करवाते हैं पूरा reaction, मेरी तरफ नी धियान से सुनोगे, पहले इसका full fault, SN1, एक देखो कि यहाँ पर तो यह तीन पार् nucleophilic, unimolecular nucleophilic substitution reaction, SN1 का मतलब हो गया, unimolecular nucleophilic substitution reaction, और SN2 का मतलब क्या हो गया, bimolecular nucleophilic substitution reaction, unimolecular first order cardics को follow करता है, chemical cardics हम लोग अलरेडी पढ़ चुके हैं, chemical cardics में हम लोग बात कि यह first order का मतलब हुआ, जहां rate of reaction सिर्फ एक reactant के concentration पर डिपेंड करता है, और second order का मतलब हुआ, जहां rate of reaction दो reactant के concentration पर डिपेंड करता है, तो यहां पर SN1 reaction में सिर्फ एक ही के concentration पर डिपेंड करेगा, वो भी alkyl halide, ऐसा क्यों, इस जगह पर देखो, SN1 reaction में यह step कौन सा दिया हुआ है, slow step, तो first step is the slowest step, और second step comparatively fast हो गया, तो खहता है कि अगर कोई reaction more than one step में complete होता है, then the slowest step is rate determining step, तो जो slowest step होता है, वो rate determining होता है, इसका मतलब rate first step पर डिपेंड करेगा या second step पर, और first पर देखो सिर्फ alkyl halide है, यहां कहीं कोई niquelophile नहीं है, यानि कि rate किस पर depend करेगा सिर्फ alkyl halide पर, लेकिन वहीं अगर हम लोग SN2 reaction को देखेंगे, तो SN2 reaction में यहां पर यह OH आसानी से अप्रोच कर रहा है, तो देखो इस जगा पर यह dot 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 का मतलब हुआ, oxygen और carbon के बीच में bond बन रहा है, और यह dot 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 का मतलब हुआ, कि पहले से जो carbon और bromine के बीच में bond बना हुआ था, अब यह bond क्या हो रहा है, तूट रहा है, लेकिन इस जगा पर देखा जाए, तो alkyl halide भी है, और nucleophile भी है, दोनों का, दोनों reactant यहां पर आविलेबल है, तो इन दोनों के उपर में depend करेगा, इसलिए कहा जाता है, कि यह second order kinetics को follow करता है, SN2, biomolecular, और किस kinetics को follow करता है, second order को, लेकिन छोटा होनी की वज़े से, यह single step में complete होता है, एक ही step में, यानि कि यह जुड भी रहा है, और यहां से यह तूट भी रहा है, तो यह आ गया, फिर से, अब बताओ full form, SN1 का मतलब क्या हुआ, Unimolecular Nucleophilic Substitution Reaction, SN2 का मतलब, Bi-Molecular Nucleophilic Substitution Reaction, SN1 किस order को follow करता है, फॉस्ट और को, और SN2, second order को, SN1 में rate किस पर depend करता है, फॉस्ट और, alkyl halide के concentration पर, और, SN2 में rate किस पर depend करता है, alkyl halide as well as nucleophile, nucleophile और alkyl halide दोनों के concentration पर depend करता है, अब याद जो रखना या confusion जो होता है, उसमें, SN1 reaction एक ही पर depend करता है, बट इट completed in two steps, तभी तो एक बार में alkyl halide होगा और दूसरी बार में nucleophile होगा, जबकि SN2 reaction कितने step में complete होता है, one step में, SN1 में दो step में क्यों पूरा हुआ, क्योंकि वहाँ पर alpha carbonateum के साथ में bulky group लगा हुआ था, और यह एक यह step में क्यों पूरा हो गया, क्योंकि इसके साथ में simple group लगा हुआ था, तो इसको question बनाने के लिए, अगर हम लोग याद करने वाले तरीकों को follow करें, यह किस तरीके से यह होता है, तो यहां आया, कि अगर CS3X है, CS3X है, फिर primary है, फिर secondary है, और फिर tertiary है, जो पूछेंगे वह बताना, आप बता तो alpha group के साथ में कहां bulky part लगा रहेगा, CS3X में या तरसेरी में, तरसेरी में, तरसेरी कहने का मतलब क्या, तीन carbon atom लगा हुआ इसके साथ में, तो इसकी तरफ में, यानि कि तरसेरी की तरफ में बढ़ेंगे, तो यहां पर SN1 reaction fast होगा, इस जगर पर, यानि कि जतना ज़्यादा bulky group लगा रहेगा, उसके दो step में पूरा होने का chances है, उसमें एक ही पर rate depend करेगा, और वो SN1 reaction होगा, उसी का ठीक उल्टा, इस साइड में अगर हम लोग चलेंगे, तो यह किसको follow करेगा, SN2 reaction को follow करेगा, SN2 reaction mechanism होगा, यह यहां रखना है द्यान, दूसरा, SN1 और SN2 दोनों में alkyl group अगर सेम हो, तो वहां पर बोथ SN1 और SN2 यह follow करता है, RF से ज़्यादा होगा rate of reaction, RCL का, RCL से ज़्यादा होगा, RBR का, और इन से ज़्यादा होगा RI का, यह रीजन यह, कि जैसे जैसे हम लोग iodine की तरफ में बढ़ते हैं, तो bond dissociation enthalpy घटता है, यानि कि bond आसानी से break करते हैं, और जब bond आसानी से break करेंगे, तो वहां पर nucleophilic substitution reaction fast होगा, note में लिखवा देते हैं, under the heading of note लिखे, first point, फिर से हम repeat करेंगे, पूरा बनेगा, लिखे, लिखे, note में लिखे, first point, लिखे, in SN1 reaction, in SN1 reaction, the rate depends on the, the rate depends on the concentration of, the rate depends on the concentration of alkyl halide, the rate depends on the concentration of alkyl halide, because, because, the reaction, because the reaction, completed in two steps, because the reaction completed in two steps, and the first step, and the first step, is slowest step, and the first step, is slowest step, is slowest step, and rate determining step, and rate determining step, rate determining step, note में second point, the reactivity of, the reactivity of, SN1, the reactivity of SN1, and SN2, and SN2, obey, obey, the following sequence, SN2 obey, the following sequence, following sequence, I will note, note कर लीजिए, ये वाला पार्ट, उपर वाला, दोनों पार्ट लिख लिए न, उपर वाला ये वाला, चलो सुनो, अब फिर से याद दिलाते हैं, जैसे, electronic configuration लिखने के लिए, आपको बताये थे, electronic configuration लिखना है, किसी भी element का, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कि आप बाप प्रिंस्पल का sequence कर लेना है, 1S, 2S, 2P, उसके बाद में फिर करना है, वैसे ही, जैसे ही कुछ question, SN1 और SN2 का आए, तो question पे पहले attempt करने के पहले, इतना दिमाग खुसांत रख करके, कुछ करना होगा activity, यानि लिखना होगा, यह वाला sequence, जो उपर में लिखा हुआ है, वो, क्योंकि वो लिखा रहेगा, तो बागी सारा question बन जाएगा, अभी जितना question हम लोग discuss करेंगे, वो इसी sequence पर based होगा, पता कैसे चलेगा, कहां तक जाना है, जो ऐसे recall करोगे, SN1 reaction, फुल फॉर, यूनि मालीकुलर, नीकलियोफिलिक सब्टेजूशन रियक्शन, ठीक है, कितने step में पुरा होता है, दो step में, SN1 दो step में, तो यहां पर alpha कार्बनेटम के साथ में, bulky group होता है, simple group, इसका मतलब, SN1 टर्सेरी में फास्ट होगा, जैसे ही एक पार्ट यह पता चल गया, कि SN1 टर्सेरी में फास्ट होगा, तो SN2 simple वाला में फास्ट होगा, सिक्वेंस देखो तो बन गया, टर्सेरी की तरफ में जा रहे हैं, तो कौन फास्ट हो रहा है, SN1 और प्राइमरी की तरफ में जा रहे हैं तो SN2, अब कोश्टन पूछेगा, बस ऐसे ही करना है, एक बार में ध्यान से करना है, SN1 unimolecular, फॉस्ट अर्डर कार्णिक्स को फॉलो करता है, दो स्टेप में पूरा होता है, यानि अलफा कार्वेनेटम के साथ में बल्की ग्रूप लगा हुआ होना चाहिए, यानि कि टरसेरी सबसे ज़्यादा होगा, और SN2 रियक्षन में प्राइमरी से भी ज़्यादा जो सिंपल अलकाइल हलाइड है, CS3X वो सबसे ज़्यादा फास्ट होगा, अब इसके बाद में इससे रिलेटेड कोश्चन पर आते हैं हम लोग, तब जाकर के क्लियर होगा कि कौन सा पार्ट ये बन रहा है, नहीं बन रहा है, यहाँ पर, बोट पर ही देखोगे, लिखने के चकर में नहीं रहना है, यहाँ पर, यहाँ एक्जाम्पल का question number 10.6 है, यह करा, in the following pair of halogen compound, which would undergo SN2 reaction faster, यानि कि इन दोनों में से कौन SN2 reaction fast करेगा, आप सोचो थोड़ा सा पहले, आप बताओ, SN2 reaction वान स्टेप में पूरा होता या टू स्टेप में, वान स्टेप में, तो alpha carbonatum के साथ में simple लगा होना चाहिए, या बल्कि simple, यानि कुछ जो simple होगा, उस में SN2 fast होगा, अब यहाँ पर इसको हम लोग primary, secondary, tertiary में classify कर लेते हैं, यह alpha carbonatum, और यह directly इससे जुड़ा होगा है, यह कौन सा होगया, टू डिगरी, तो अब बताओ, वन डिगरी में fast होगा, या टू डिगरी में fast होगा, किसमें, वन डिगरी में fast होगा, तो पहला का अंसर यह आ गया हमारा, second question, इन दोनों में देखो, अलकाइल ग्रूप same है, तो अभी हम लोग लिखे हैं कि चाहे SN1 हो या चाहे SN2 हो, दोनों में किसमे, किसमे fast होगा, फॉस्ट वाले में या second वाले में, देखो न, अभी तो लिखे हैं हम लोग, यहां देखो, SN1 और SN2 दोनों fast होता है किसमे, आरे, उसे ज़्यादा, RCL, RCL से ज़्यादा RBR, और RBR से ज़्यादा RI, तो यहां इसका अंसर बताओ, कौन होगा, पॉस्ट होगा, बरू समझ में आए कैसे किया जो, निखे, primary, secondary, tertiary कर लिए, और उसके बाद में SN1 कहा जा रहा है, या SN2 कहा जा रहा है, दूसरे question पर आते हैं, यह example 10.7 का question, यह बनाना पड़ेगा, पहले देख लेते हैं, यहां कर रहा है, predict the order of reactivity of the following compound, in SN1 and SN2 reaction, यानि SN1 का भी reactivity बताना और SN2 का भी, तो simple है, SN1 का जो sequence होगा, SN2 का ठीक उसी का क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, दो question है, first में, the four isomeric bromobutane, यानि bromobutane के four isomers का arrangement करना है, तो पहले इसके four isomers को बना लेते हैं, first में, एक देखो तो यह बन जाएगा, CH3, CH2, CH2, CH2 और BR, एक ही हो गया, इसको A कर देते हैं, one bromobutane, अब दूसरा हम लोग two bromobutane बना लेते हैं, CH, BR, और CH3, यह two bromobutane हुए, अब और आईसो मर्स क्या बन सकता है, एक carbon atom को branch में डाल देते हैं, CH, CH3, CH2, BR, यह हो गया आपका C, और चौथा और क्या हो सकता है, tertiary, CH3, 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 और यहां BR, यही चार आईसो मर्स बनेगा, हम लोग बनाएं भी हैं, हम लोग C5, H11, BR तक का बनाएं, और C4, H9, BR भी था, यह चार आईसो मर्स बन गया, अब आपको बताना है primary, secondary और tertiary, यह बताना है, आप इसे बताओ, यह alpha carbon atom directly एक से जुड़ा हो है, क्या हो गया यह, primary, देखते हो, आते हो और दर्वाजा को खोल देते हो, उसी के विज़े से परसानी होता है, यहाँ यह alpha carbon atom directly कितने से जुड़ा हो है, दो से, कौन सा हो गया यह, 2 degree, यह alpha carbon atom सिर्फ एक से जुड़ा हो है, यह क्या हैगा, 1 degree, इसको बताओ, 3 degree, यानि कि tertiary, अब SN1 का sequence पहले लिख लेते हैं, फिर सोचोगे आप, जो जैसे पूछ रहे हैं, वैसे बताओ गया, SN1 reaction कितने step में, 2 step में, तो यहाँ alpha के साथ bulky group लगा रहेगा या simple group, bulky group, तो इन चारों में बताओ, तो सबसे fast कहां पर होगा, D वाला में, सबसे ज़्यादा वहाँ होगा, तो increasing order में अगर लिखना है, तो जो सबसे कम होगा, उसको पहले लिखना पड़ेगा, और जो सबसे fast होगा, उसको बाद में लिखना होगा, तो बाद वाला तो D समझ में आ गया, आप बताओ सबसे कम किस में होगा, वन डिगरी, तो वन डिगरी A भी है और वन डिगरी C भी है, तो अभी इन दोनों में कौन ज़्यादा simple है, A, तो इसमें पहले आ जाएगा कौन, A, इसके बाद कौन आएगा, C, इसके बाद, इसके बाद, D, A, C, B, D, ये increasing order में sign भी increasing order का कर रहा है, ये हो गया SN1 का, और जब SN1 का पता चल गया, तो SN2 का इसी का ठीक क्या हो जाएगा, उल्टा, बताव sequence, D, B, C, A, D, B, C, A, ठीक है, इसको ये करना है, चेंज करते हैं, कि नोट करना है, दूसरे question पर आते हैं, ये तुमको बनाने के लिए देंगा, second वाला part, ठीक है, second वाले में arrangement करने के लिए, इसको सबसे परें structural form में convert करते हैं, तब identify करना आसान हो जाएगा, यहाँ है second वाले में, C6H5, यानि Benzine Ring है, CH2, BR, इसको A करने के, फिर यहाँ पर है, C6H5, CH, C6H5, और यहाँ BR, इसको B मना दिया, फिर इस जगह पर, C6H5, CH, CS3, और यहाँ BR, यह C हो गया, और इस जगह पर, C6H5, C, CS3, C6H5, और यहाँ BR, और यह क्या हो गया, D, primary, secondary, tertiary कर लोगे उसके बाद में, बनेगा, फ़़ा सा कोसिस कीजिए, rough में भी कीजिए, कहीं पर भी कीजिए, और आई काट देजिए आप लोगा टेंडेंस के लिए, हो गया, प्राइमरी, secondary और tertiary, उसके बाद थे, यह अल्फा कार्मेनेटर में एक से जुड़ा है, क्या हो गया, प्राइमरी, यह बताओ, 2 डिग्री, यह बताओ, और यह, 3 डिग्री, सबसे पहले, SN1 का अरिंग्मेन, प्राइमरी से tertiary की तरफ में जाएगा, तो बताओ, सबसे पहले कौन होगा, A, A के बाद कौन आएगा, C, दोनों secondary है, लेकिन यहाँ मिथाईल है, यहाँ क्या है, बेंजीन है, यह ज़्यादा बल्की हो गया, तो A के बाद में कौन आजाएगा, C, C के बाद, B के बाद, D, अजब SN1 पदा चल गया, तो SN2 इसी का ठीक उल्टा, बताओ, D, B, C, A, कई लोग क्या करते हैं, उनको यह greater or smaller का sign नहीं समझ में आता है, सीक्मेंस लिए, A, C, B, D, लेकिन ऐरो ऐसा कर दिया, तो जिसके वज़े से गलत हो जाता है, हमेशा कोसिज करना, अगर decreasing order का रहा है, तो ठीक है, नहीं तो सेंस नहीं कल रहा है, तो increasing order लगाना चाहिए अपनी तरफ से, बनाएं थे आप लोग, क्या, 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 क्योश्य नमर बन, क्योश्य अक्षन कौन फास्ट करेगा वो बताना है, बताओ इन दोनों में से कौन करेगा, नाम बताओ, इस थ्री आई, इसमें बताओ, यहां, इस थ्री होल्थ्राइस है, अगर कर दें, तो CS3, CS3 और CS, SN1 का कहा जा रहा है, SN2 का, वन स्टेप में पूरा होता या टू स्टेप में, तो सिंपल ग्रूप होना चाहिए, या बल्की ग्रूप, बस ऐसे ही दिमाग में आना चाहिए, यह कोशन आप था, ठीक है, तो बताओ, यहां पर फॉस्ट वाला या सेकंड वाला, यानि कि CS3, CS3, थैंक्स पूर वाचिंग दिस वीडियो, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, अगर किस तरह कर समझने में कोई दिकत है, तो आप मुझे मैसेज कर सकने हैं, हम अपनी तरब से पूरी कोशिस करेंगे, उसे रिप्लाइ करने के लिए, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, एंड सेयर करें, टैंक्यो वरी मुझे,